एक्सराइज 1.2 जैसा कि आप सबी जानते हैं, एक्सराइज 1.1 में हमने एडिशन ओफ रेशनल लंबर्स देखा, प्लस उसकी प्रॉपर्टीज को, रेशनल लंबर्स की प्रॉपर्टीज को वेरिफाई भी किया, कम्यूटेटिव को, एससीयोटिव को, और भी वगरा वगरा चीजे हमने देखी हैं, तो अगर आपने नहीं देखा हैं, तो वह पार्ट जरूर देखें, नेक्स्ट एक्सराइस वन पॉइंट तू, कुशन नमबर वन, सब्स्ट्राक्शन, इस एक्सराइस में सब्स्ट्राक्शन बिट्वीन टू रेशनल लंबर्स देखेंगे, ठीके, फिर्स्ट कॉस्ट्वीन इस एक्सराइस बने बच्चे क्तलै कुर्ट पॉइंट 100 खट्राक्शन होगे, इसमें सेम नहीं है तो अब हम क्या करेंगे हम लेंगे इसका LCM जो की 35 आएगा 53 जा 15 तो यहां माइनस 15 7 13 टाइमस दैन 91 तो माइनस 91 65 78 91 ओके सही है माइनस 90 प्लस 1 100 90 10 100 106 माइनस 106 अपॉन 35 यह आपका आंसर हुआ ठीक है तो सेकेंड और थर्ड पार्ट आप इसी तरह से माइनस कर लेंगे अगर नहीं आएगा तो आप हमसे जरूर पूछेगा और आंसर सेकेंड और थर्ड पार्ट का आप कमेंट करेंगे सम अफ 2 रेशनल नंबर इस 3 by 5 Q2 आपका बोल रहा है दो नंबर को जोडने पर आपको क्या दे रहा है सम सम दे रहा है आपको 3 by 5 ठीक है और उसमें से पूछ बता रहा है if one of them is minus one of them is minus two by seven दूसरे वाले को निकालना है तो हमें दो नंबर का सम दिया है दो रेशनल नंबर का ठीक है सपोस कर ये दो रेशनल नंबर हमारे A plus B है A plus B को जोडने पर कितना दिया है 3 by 5 दिया है और B मान लीजे पिसमें अइक नंबर दिया है B A plus ये क्या दिया है minus 2 by 7 is equal to 3 by 5 यह हमें question में दे रखा है ठीके तो a को value निकालना है when this will go to this side right hand side क्या होगा यह plus वाला sign minus में बदल जाएगा और we can see this side only यहीं पर देखते हैं a अब plus और minus क्या होगा minus 2 by 7 is equal to 3 by 5 अब यह पूरा इस side से right hand side में जाएगा तो क्या होगा minus का plus बन जाएगा sign change होता है left hand side इस से right hand side में जाने पर या फिर इस side से इस side आने पर तो क्या होगा 2 by 7 similarly आपको find करना है Lcm 35 हमारा आएगा आप देख सकते हैं 5 to the 10 plus 7 to the 21 तो हमारा answer आगया 31 by 35 ठीक है I hope यह आपको समझ में आ गया है अगर नहीं नहीं आया तो हम यहां से ही directly ऐसे देख सकते हैं कि दो number का sum अगर इतना है एक number दिया है तो दूसरा find करने के लिए क्या करना होगा अधर directly आपको 3 by 5 को minus कर देना है इसे minus 2 by 7 directly दो number का add दिया है ठीक है जैसे दो number का sum आपको 10 दिया है ठीक है एक number 7 है तो दूसरा number क्या होगा 10 minus 7 3 तो उसी तरह से दो number का sum यह है एक number दिया है तो इसको directly minus कर देंगे 3 by 5 minus minus plus बन जाएगा 2 by 7 फिर आप यहाँ पे LCM ले सकते हैं 7 तीज़ ट्विंटीवन प्लस 10 35 by sorry 31 by 35 I hope this is clear next question is question number 3 question number 3 says what rational number should be added 2 minus 5 by 11 2 get minus 7 by 8 इसका मतलब क्या rational number हम इसमें add करें कि यह मिल जाए that means यह similar है second question की तरह 2 rational number को जोडने पे यह आ रहा है एक दिया है तो दूसरा बताईए ठीक है यह उस तरह हो गया कि 2 number को जोडने पे 10 आता है एक number 7 है तो दूसरा बताईए दूसरा क्या होगा 10 में से 7 माइनस करेंगे 3 होगा ठीक है उसी तरह से इसमें से इसको आप माइनस कर देंगे minus 7 by 8 minus minus 5 by 11 ठीक है minus minus plus 5 by 11 अब 11 और 5 8 का हमें LCM लेना है 88 11 7 जा minus 77 plus 8 5 जा 40 माइनस कर लीजे आप 7th में से 4 गया 3 माइनस 37 बाई 88 next question is question number 4 I hope सभी को समझ में आ गया next question question number 34 question number 4 says what rational number should be subtracted from minus 4 3 by 5 to get minus 3 2 by minus 3 1 by 2 इसमें से आप क्या माइनस करेंगे कि ये मिल जाए similarly आपको क्या करना है 5 forza 20 plus 3 23 minus 23 by 5 में से आप क्या माइनस करेंगे suppose कर ये आपने x माइनस किया तो आपको क्या मिल जाएगा ये मिल जाए ऐसा आपको equation बनाना है 3, 2, 6, 1, 7, minus 7 by 2 तो हमें x की value निकाल ली है ये minus x अगर इधर गया तो plus बनेगा minus 23 by 5 और ये minus 7 by 2 इस left hand side आएगा तो plus 7 by 2 will be equal to x that means आपको इसमें से इसको minus करना है simply और आप equation बना कर भी कर सकते हैं 5, 2, just 10, LCM 23 into 2 46, minus 46, 5, 7, just 35 ये क्या हुआ हमारा x हमारी x की value आजाएगी तो मैं क्या minus करना है minus 11 by 10 right question number 4 next question I hope सभी को ये question समझ में आगया question number 5 sum of subtract sum of minus 5 by 7 and minus 3 by 8 from sum of 5 by 2 and minus 11 by 12 ये आपका question है sum means क्या होता है अगर जिस बच्चे को नहीं पता है sum मतलब क्या होता है sum means addition होता है तो इन दोनों के addition को आपको minus करना है इन दोनों के addition से तो पहले इन दोनों को आप add कर लीजे 5 by 2 plus minus 11 by 12 इसका LCM क्या होगा आपका 12 6, 5, 4, 30 minus 11 आपका answer आगया minus 19 by 12 sorry not minus plus 19 by 12 ठीके आपको इसमें से क्या minus करना है इसके sum को minus करना है minus minus 5 by 7 plus minus 8 by 3 7 आपको इसमें से इसको minus करना है तो चलिए अभी आपको इसमें से इसको minus करना है तो चलिए अब यहाँ पर हमनों करते है 19 by 12 minus minus 71 by 21 minus minus plus मिलकर plus बन जाएगा अब 12 और 21 के LCM क्या होगा चलिए निकालिए जल्दी से सभी हमारे साथ 6 21 2 तो जा 3 21 3 जा 1 7 7 जा 1 2 तो जा 4 4 तो जा 4 तो जा 12 12 तो 7 जा 12 तो 84 84 is the LCM into 4 into 4 4 28 plus into 7 into 7 19 7 जा 133 4 जा 4 plus 3 is 7 8 plus 3 11 1 1 carry 2 to 4 417 by 84 is the answer of question number 5 I hope you understood this चीके अगर नहीं समझ में है तो आप हम हर question के बाद आप से बोलते हैं अगर आप कहीं पे भी डाउट है नहीं समझ में है आप हम से पूछ सकते हैं and I will definitely tell you the answer question number 6 x is equal to minus 4 by 7 y equal to 2 by 5 verify that x minus y is not equal to y minus x इसको हमको proof करना है यह अगर हम x से y को minus करेंगे वो y से minus करने पर equal नहीं होगा तो start करते हैं x minus y को पहले लेते हैं minus 4 by 7 minus 2 by 5 ठीके 7 और 5 का LCM क्या होगा 35 same process रहेगा LCM लेना है आपको पहले LCM लेना है फिर minus करना है 5 4 जा 20 minus 20 7 2 जा 14 minus 14 add देखें minus minus होगा तो आपका add हो जाएगा लेकिन minus sign के साथ 20 30 34 minus 34 by 35 यह आपका x minus y आया चीके अब y minus x देख लेते हैं क्या आता है y क्या है 2 by 5 minus क्या x की जगा पे minus 4 by 7 अब minus और minus मिलके तो plus हो जाएगा चीके 2 by 5 minus plus 7 7 of 5 calcium 35 7 to the 14 plus 20 that is 34 by 35 हम देख सकते हैं कि दोनों number अलग है ठीके यह minus हो यह plus है तो यह हमारा प्रूफ करता है verify करता है कि y minus x is not equal to यह दोनों equal नहीं है ओके verified next question question number 7 question number 7 x is equal to 4 by 9 y is equal to minus 7 by 12 z is equal to minus 2 by 3 आपको क्या verify करना है x minus y minus z is not equal to x minus y then minus z ठीके यह यह प्रॉपर्टी हमने देखा है कि associative property does not hold rational number does not hold the property of association ठीके इसी को अब हम लोग प्रूफ करेंगे lh is first x minus y minus z right x की जगा पे 4 by 9 4 by 9 minus y क्या है y bracket में जाएगा हमारा minus 7 by 12 minus z क्या है 2 by 3 आपको पता है minus minus plus बन जाता है minus 7 by 12 plus 2 by 3 ok 4 by 9 minus 12 और 3 का lcum 12 ठीके minus 7 plus 8 आपका है 4 by 9 minus यहाँ पे आएगा आपका 1 by 12 अब हमें 12 और 9 का lcum लेना है जो की आएगा आपका 36 ठीके 9 4 जा then 4 into 4 16 minus 12 3 जा then 1 into 3 क्या आएगा आपका आँसर 13 by 36 ठीके आपका lhs तो आ गया अब हम देखते हैं कि rhs में हमारा क्या आ रहा है rhs में हमने क्या देखा कि x माइनस y को पहले करना है माइनस z बार में तो x की value 4 by 9 minus minus 7 by 12 square bracket then minus minus 2 by 3 ठीके 12 and 9 का lcm आपका आएगा 36 26 ठीके minus minus plus हो जाएगा यहाँ पर आप 4 से multiply करेंगे उपर नीचे तो यहाँ पर 16 बनेगा यह minus minus plus यहाँ पर 3 से multiply करना है आपको 21 minus minus 2 by 3 ठीके तो 10, 20, 30, 37 by 36 अब minus minus plus 2 by 3 3 और 36 का lcm आपका 36 आएगा 37 plus आपको इसमें 12 multiply करना है तो उपर नीचे दोनों denominator numerator में सेम नंबर से multiply करेंगे 12 to the 24 30 plus 20, 50, 61 61 by 36 अब देख सकते हैं यहाँ पर हमारा 13 by 36 आया बट यहाँ पर 61 by 36 तो clearly दिख रहा है कि यह दोनों equal नहीं है LHS is not equal to equal to बनाना है पहले फिर not करके cut करना है is not equal to RHS verified I hope this is clear to you all we will move to the last question of our exercise that is true and false question number 8 first part minus 2 by sorry 2 by 3 minus 4 by 5 is not a rational number देखिए दो number का subtraction rational number नहीं होगा of course होगा आप इसको solve करके देखिए answer जो भी आएगा एक rational number होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने x minus y एक rational number को दूसरी rational number से minus किया है answer क्या है हमारा rational number ही आया है of course is not a rational number false होगा हमारा ठीके तो यह क्या जाएगा false 5 by 7 true हमने यह question किया भी है next commutative property holds for subtraction of rational number यह तो डायर्क आप question number 6 देखिए अपना commutative property हमने बोला अभी समझाया था commutative property क्या होता a plus b is equal to b plus a और उसी को subtraction में क्या कहते है a minus b b minus a या फिर x minus y is not equal to y minus a क्या बोल रहा है कि यह hold करता है तो यह तो wrong बोल रहा है ऐसा कुछ भी hold नहीं करता is not equal to show कर रहा है आपको देखिए is not equal to तो यह क्या हुआ हमारा यह हुआ false ठीके अभी हमने इसके पहले ही question किया है question number 7 उसमें associated property को hold नहीं करता associated property does not hold for rational number यह बिलकुल सही बोल रहा है कि नहीं वह hold नहीं करता तो यह हुआ हमारा true अब question number 5 आपका बोलता है कि 0 is the identity element for subtraction of rational numbers that means true so I hope this now exercise 1.2 is also completed I hope till now you have done good bye bye everyone take care and take care of your health thanks for watching SK Educar